हुआ है लुट क्लास में मिसमें जाना था कि सर्वेंग क्या होता है सर्वेंग के बारे में Except of principle अंठ आ हम में बेसिक सर्वेंग होता क्या सर विंख की 250 अने बता हो कहीं भी और पॉइन्ट हो उस पॉइंट्स कि पोजिस्टर रलेलेटिव पॉजिशन को Determine करने को ही हम सर्वेग कहते हैं फंचे थो सर्वेग में कुछ बेसिक चीज थी चाहिंक का होती है लेवलिंग हम किसी पॉइंट की हाइट निकालते तो यह हो चुका था, इसके बाद था objective of survey objective of survey क्या होता है कि हम क्यों कर रहे हैं किसी भी ground की, किसी भी land की, point की हम कोई भी measurement कर रहे है, उसके coordinates निकाल रहे है उसकी height निकाल रहे हैं, क्यों कि हम उसको फिर map पे draw कर सकें हम map बना सकें या फिर plan बना सकें ठीक है तो मैप और प्लान हम बना सकें किसी भी अबजेक्ट का इसलिए हम सर्वेंग कर रहे हो यह हमारा अबजेक्टिव है अब आपके पास कोई ग्राउंड है जिसका वन किलोमेटर बाई वन किलोमेटर एरिया है आप उसको एफोर सीट पर ड्रो करना चाहते हो तो एफोर सीट छोटी से सीट जिसका लगबग 290 सम्थिंग और 3 सम्थिंग एमेम साइज होता है इस पर इसको ड्रो करना है तो आपको क्या करना होगा आपको कि स्केल एज एकरना होगा जैसे कि 1 किलोमेटर इज सर्थ इकवरी 10 सेंटी मैटर थीए वन किलोमेटर की लाइंड क fluctuate 10 सेंटी मिटर के बराबर होगी कि इस तरीके के आपको और डिटेल में हम इसको आगे पढ़ेंगे इस तरीके का स्केल हमें एजिम करना होगा या इसके लेना होगा तब जाकि हम मैप को हम ड्रो कर पाएंगे इट अलसो सोच बाउंडरी ऑफ डिस्टिक स्टेट्स कंट्री तू अलसो इंक्लूड डिटेल अप्रिटेल इंजिरिंग फीचर सच बिल्डिंग रोड रेल्वेट अब यह जो मैप और प्लान हम बना रहे हैं यह बहुत काफी तरह के हो सकते हैं जैसे कि आप किसी बिल्डि सब्सक्राइब कर सकते हैं यहां पे एक मैप का किसी होस्टील ब्लॉक का एकजामपल है ठीकि एक है यहां पर है जिसमें और लिटेल है ज्यांप गृट्वे दिकाए गई ऑृटिंग दिखाए गइखाए गई है और अलगलग सेक्षिन दिखाये मास्टर पलान लिका से ले रिया है uses of surveying the surveying may be used the following purpose to prepare topography map topographical map होता है जिसमें हमारा ग्राउंड की जो character stick ground की जो profile है वो हमें पता चलती है कहां पर depth है कहां पर हाइट है वो पता चलता है so hills valley river forest village and town etc the prepare of cadastral map which allows boundary field plot house and other properties cadastral map उसे बोलते हैं जहां पर किसी properties के बारे में बताया गया होता है to prepare engineering map which solves the position of engineering work such as building road railway time इस तरह के objects का जब map होता है उसको हम क्या बोलते हैं engineering map यह example आप देख सकते हो यहां पर topography map यहां पर आप देख सकते हो यहां पर इस तरीके से और detail में इसके topography map यहांने की जो lines इनको बोलते हैं contour lines और इनकी उपर अलग से आपका पूरा एक chapter है तो वहां पर हम इसके बारे में discuss करेंगे कैसे इनको draw किया जाता है क्या ही बताती है क्या है इनकी characteristics है कैडस्ट्रल मैप जहां पर किसी के प्रॉपर्टी किसी के स्कूल बिल्डिंग यहां पर जिम है यहां पर यह है किसी की प्रॉपर्टी बताई जाती है वहां पर कैडस्ट्रल मैप होता है wrapka topography map में जो lines थी हो contour line थी contour map to know the topography of the area to find the best possible site for rows railway bridges reservoirs, cannells etc. surveying is also used to prepare military map geological map Archeological map, etc. for setting out work and transferring detail from the map on the ground कंटूर मैप यह कंटूर मैप है जो लाइन है कंटूर लाइन हो टी शो क्या कर रहे हैं टॉपोग्राफी शो कर रहे हैं ग्राउंड की मिलिटरी मैप जहां पर मिलिटरी एक्टिविटी के बारे में बोडर या बोडर के बारे में सब के डिटेल में बाउंडरी के बारे में प्राइमरी सबसे पहले जो सरवेंग का वह है दो तरह की है कि plane surveying, एक है geodatic surveying, we know that the shape of the earth is sparodile, thus the surface is obviously curved, surface is primarily divided into two types considering the curvature of the earth of the surface, अगर earth की surface आपको पता है curvature है, इस तरह से हमारी spherical earth है, अगर हम यहां से लेके इस area और इस area के बात करें तो यहां पर आप देख सकते हो तिने बड़े area के अगर बात करें तो यहां पर सीधी line नहीं ले सकते हैं, यहां पर अगर measure करेंगे तो यहां पर curvature भी consider हो जाएगा, बट अगर हम small area की बात करें तो वहां पर हमें area flat मिलेगा, तो वह हम बड़े area का survey कर रहे हैं kilometers में, तो वहां पर earth की जो कर्व है, उसको consider किया जाता है और plane area में earth की surface को flat surface माना जाता है, यही टाइप के survey को plane surveying और geodatic survey कहा जाता है, तो यह plane serving और geodatic अफ़ी बार पूछ लिया जाता है, ठीक है, क्या होता है plane surveying, जहां पर earth की surface को consider नहीं किया जाता है, small area में आपका surveying होता है और आपका geodatic surveying जहां पर large area का surveying होता है और अर्थ की curvature को consider किया जाता है definition पढ़ लेते हैं the plane surveying is that type of surveying in which earth surface is considered as a plane earth की surface को क्या consider किया जा रहा है the curvature of the earth is ignored in such surveying line joining of two stations consider state अगर दो station या नहीं station दो point A और B की जो line joining होगी वो क्या होगी बिल्कुल state consider किया जाएगा the triangle form either three point is considered as a plane triangle earth की surface पे अगर कोई triangle हम बनाते हैं तीन point से A, B, C तो क्योंकि हमने पहाए दो station के बीच के line को state line consider करेंगे plane surveying में तो यह क्या हो जाएगा यह plane triangle हो जाएगा and the angle of the triangle are considered to be plane angle और यह angle क्या होगे plane angle होगे ठीक है plane surveying में the surveying is carried out for a small area is less than 250 km2 यह याद रखेंगे नहीं competitive exam में आपका पूछ ले जाता है तो 250 km area से कम के area में consider करेंगे earth की surface को plane it's carried out by local and state agencies like R&B department, irrigation department, railway department ठीक है यह plane surveying का कोच आपका एक map है second आपका division क्या था primary division में भी to second classification तो geodatic ता फस्ता plane इसकी definition पढ़ लेते हैं और इसको हम समझ लेते हैं the geodatic surveying is that type of surveying in which the curvature of the earth is taken into account curvature of the earth consider क्या जा रहा है curvature आप समझ रहे हैं इस तरह की surface it generally extend over large area बता चुका हमें large area में ही इसको consider क्या line joining any two station consider as the curve line A और B की line को हम consider कर रहे हैं straight line plane surveying में क्योंकि यह बहुत ज्यादा लंबी line है तो इसको हम consider करेंगे curve line इस तरीके से the triangle form by three point consider to be spherical angle अगर आप कोई triangle होगा वो इस तरीके से बनेगा आपका triangle यहाँ पर line straight नहीं है आप देख रहे हो ठीक है alpha, beta, gamma तो geodatic surveying is conduct by the survey of India department is carried out larger area exceed by 250 km2 इसको याद कर ले ना 250 km2 से कम तो plane survey और से ज्यादा तो आपका geodatic surveying तो primary division का है surveying का plane surveying and geodatic surveying यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर geodatic distance यह दिया हुआ है यहाँ पर अभी इन diagram को समझने कितने ज़्यादा ज़रूद नहीं है बाद में इनको अच्छे से discuss करेंगे जब इनके उपर topic आएगा what is the difference between plane and geodatic surveying यह question आजाता है आपको तो इस तरी किसा आपको लिखना है क्योंकि इसमें problem क्या होती है students को कि उनको पता है plane और geodatic surveying लेकिन एक दो point पता है और marks पांच नमबर का यह question आएदा तो आप दो point नहीं लिख सकते तो number of point आपको ज़्यादा आदा है है the first point क्या है, the earth surface considered as a plane surface and the earth surface consider as a curved surface the curvature of the earth is ignored, the curvature of the earth taken into account line joining by two state and state line and the spherical line triangle is spherical and triangle is spherical, straight triangle, plane triangle और keep list on angle triangle of the plane plane angle isme क्या होग a spherical angle such as 20 is less square less area तो यह बहुत इपोटेंट चीज है कि यह पांच नमबर में कोशन आता है और बच्चे क्या करते हैं दो लाइन लिख देते हैं इसके बारे में उन्हें जो याद होती है करवेचा कंसिडिर और नॉट ठीक है लार्ज और स्मोल एरिया तो इस तरीके साथ आपको 6 पॉइंट मिल जाएंगे आपको 6 पॉइंट में लिखना है जो आपको सही से मार्क्स मिल सकें इसके बाद आपका अपको फंडामेंटर प्रिंसिपल ऑफ सर्वेंग टू बेसिक प्रिंसिपल होते हैं ठीक है आज इनको डिटेल में नहीं पड़ेंगे आपको नेक्स लेक्टर नहीं पड़ेंगे आज के लिए इतना ही पड़ेंगे लेकिन आपको एक बार डेफिनिशन परीड कर देता प्रिंसिपल सेकंड प्रिंसिपल टू लोकेट न्यू स्टेशन बाइ एक लिस्ट तो मेजरमेंट लीनियर और एंगुलर फ्रॉम फिक्स रिफ्रेंस पॉइंट ठीक है यह दो पिंसिपल ने बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं आपके एक्जाम में ठीक है और मैं भी अग को मैं अगले लेक्चर में डिटेल में बताऊंगा क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या होती है स्टुडेंस को आते हैं यह लेकिन वो उसके बारे में बहुल कम पाते हैं लिक कम पाते हैं प्रॉब्लम ही आती है और यह ज्यादा माक्स का आता है इसमें यही प्रॉब्लम आत ठीक है तो इसको next lecture में हम इसको discuss करेंगे आज की lecture के लिए इतना ही ठीक है thank you very much